लेखा सास्तर कक्सा बारा अध्याय साथ स्वयुक्त साहस खाते हैं नमस्कार मित्रो मैं रामावतार बटुक आपका स्वागत करता हूँ मैं एक श्मय पाठी विद्यारती हूँ मैं इस परकार पढ़ता हूँ जिससे मुझे 70% से अधिक याद हो जाता है प्रशन एक स्वयुक्त साहस क्या है उत्तर स्वयुक्त साहस एक विशेश परकार के कारोवार को दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर किसी निश्चित अवदियें कारिये के लिए करते हैं प्रशन दो स्वयुक्त साहस कब समाप्त होता है उत्तर विशेश कारिये के पूर्ण हो जाने पर अथ्वा निश्चित अवदिये समाप्त हो जाने पर स्वयुक्त साहस भी सुते समाप्त हो जाता है प्रस्न तीन संयुक्त साहस से उत्मन लाव आने का क्या किया जाता है उत्तर संयुक्त साहस के अंतरगत किये जाने वाले कारोवार अथ्वा वेव साहस से प्राप्त लाव आने को निर्दारी तनुफात में साहसियों द्वारा अपस में बांट लिया जाता है प्रस्ल चार, संग्त साहस में कारोवार करने के लिए पूंजी कोन लाता है उत्तर, संग्त साहस में कारोवार करने के लिए परतेख साहस ही अपने इसे की पूंजी लाता है प्रस्ल पाँच, संग्त साहस में सामिल होने वाले को क्या कहते है उत्तर, सयुक्त साहस में सामिल होने वाले को सह साहस ही कहते हैं प्रश्ण छे, सरल सब्दों में सयुक्त साहस क्या है उत्तर, एक परकार से ऐ इस्ताई साजेदारी अथ्वा वेक्तियों का समू है है प्रश्ण साथ सम्युक्त सास में प्राय किन कारियों को किया जाता है उत्तर एक किसी विशेश वस्तू का व्यापार दो किसी विशेश वस्तू का आयात निर्यात का कारिये 3. बहुनिर्मान 4. किसी कमपनी के अंसों एमरिन पत्रों का अभिगोपन 5. भुखंडों या उन पर बहुनिर्मान कर बेचना आदिकारिय सहुक्त साहस के अंतरगत किये जाते हैं प्रश्ण 8. सहुक्त साहस की महत्वे पूर्ण बातें कौन सी हैं उत्तर 1. इसमें प्रायस सभी साहसी मिलकर कारिय करते हैं 2. सहुक्त साहस का फ्रम की तरह कोई विशेश नाव नहीं होता है 3. इसमें आपसी समझ भी महत्वे पूर्ण होती है आदि प्रश्ण नो, स्युक्त साइस की विशेशता हैं क्या हैं? उत्तर एक स्युक्त साइस किसी विशेश कारिये को निश्चित समय तक पूरा करने के लिए होता है कारियावदी समाप्त होने पर कारिये भी सकते समाप्त हो जाता है 3. संयुक्त साहस के समापत होने पर लावानी विवाजन एवं हिशाब किताब का निप्टारा कर लिया जाता है 4. संयुक्त साहस प्राय अल्पकालिन होता है 5. संयुक्त साहस का कोई नाम नहीं होता है इसमें सह साहसी इसके साथ ही निजी वेव साहई भी कर सकते हैं प्रश्ण 10. नाम के आदार पर स्वयुक्त साहस और साजेदारी में क्या अंतर है? उत्तर. स्वयुक्त साहस का प्राय कोई नाम नहीं होता है, जबकि साजेदारी साहस तक एक निश्चित नाम होता है. प्रश्न ग्यारा उद्देसे के आदार पर स्वयुक्त सास और साजेदारी में क्यांतर है उत्तर स्वयुक्त सास का उद्देसे निश्चित कारी या निश्चित समय तक व्यवशाय करना है जबकि साजेदारी का निर्मान निरंतर संचालने दो होता है प्रश्ण बारा पंजियन के आधार पर स्युक्त सास और साजेदारी में क्यांतर है उत्तर स्युक्त सास में पंजियन कराना आवश्यक नहीं है जबकि साजेदारी में पंजियन कराना आवश्यक है प्रस्न तेरा आदिनियम के आदार पर सहुखत सास और साजेदारी में क्या अंतर है? उत्तर सहुखत सास के लिए कोई प्रथक अधिनियम नहीं होता है, जबकि साजेदारी में साजेदारी अधिनियम 1932 लागू होता है प्रश्ण चोदा, सदस्य के आदार पर संयुक्त सास और साजेदारी में क्या अंतर है? उत्तर, संयुक्त सास में बाग लेने वाले को सैसासी का जाता है, जबकि साजेदारी में बाग लेने वाले को साजेदार का जाता है प्रेशन पंद्रा सदस्य संख्या के आधार पर संयुक्त सास और साजेदारी में क्या आंतर है उत्तर संयुक्त सास में कम से कम दो और अधिक्तम सद्यों पर कोई पर्तिवन नहीं होता है जबकि साजेदारी में अधिक्तम 20 सदस्य तदा बेंकिंग वेशाय में 10 सदस्य होते हैं प्रशन 16 संबंद के आदार पर संयुक्त सास और साजेदारी में क्या अंतर है उत्तर संयुक्त सास में सास्यों में प्रश पर समझ होती है जबकि साजेदारी में साजेदारों में आपसी संबंद होता है प्रशन 17 संयुक्त सास समंदी लेखा करने की कितनी लेखा विदिय उत्तर स्वयुक्त सास में मुख्य रूप से लेखा करने की दो लेखा विदिया है एक स्वयुक्त सास के लिए पर्थक से लेखा पुष्थ के रखना दो स्वयुक्त सास के लिए पर्थक से लेखा पुष्थ के नहीं रखना जिसमें ए परतेक सासी द्वारा स्वें के लेंदेनों का लेखा रखा जाता है और बी स्वें के लेंदेनों के साथ अन्य सासियों के लेंदेनों का भी लेखा रखा जाता है प्रस्न अठारा, स्वंग्त सास के लिए पर्थक लेखा पुस्त के किन प्रिस्तितियों में रखी जाती है उत्तर एक, जब सभी सासी एक ही इस्तान पर रहते हो दो, स्वंग्त सास का कारोबार बड़ा हो और, तीन, सास यों दोरा अपस में मिलकर निर्ने लिया गया हो इन प्रिस्तितियों में पर्थक पर्थक लेखा पुस्त के रखी जाती है प्रस्न बीश, स्वंग्त सास काते की विशेशता हैं क्या है उत्तर, एक, स्वंग्त सास खाता, व्यापारी गें लाव आनी खाते की तरह होता है इसमें सभी करिये एंग खर्चे नामपक्स में लिखे जाते हैं तीन, विक्रिये में अन्याय को जमापक्स में लिखा जाता है चार इस खाते का अंतर लाव आनियों को परकट करता है और पांच लाव आनियों को इसी खाते के माद्यम से साशियों में बाटा जाता है प्रेशल 21 संयुक्त बेंग खाता क्या है उत्तर 1. संयुक्त साश के सभी बुगदान इसी खाते से किये जाते हैं 2. सभी सास्यों द्वारा अपने इस्टे की पूंजी की रकम इसी खाते में जमा की जाती है और 3. विक्रियादी से आई की रकम को इसी खाते में जमा किया जाता है प्रश्ण 22. परतेक सास्य का पूंजी खाता अत्वा वेक्तिगत खाता क्या है उत्तर एक, सासी द्वारा अपने इसे की राकम को इसी खाते के मादेम से स्वयुक्त खाते में जमा की जाती है दो, स्वयुक्त सास की समापती पर वेक्तिगत खाते में विशेस राश्ची को बुगतानगर लेखा पुस्त के बंद की जाती है तीन यदि माल की पूर्टी कोई सास ही करता है तो उसका वेक्तिगत खाता क्रेडिट किया जाएगा चार यदि किसी खर्च का बुगतान कोई सास ही करता है तो उसका वेक्तिगत पुझी खाता क्रेडिट किया जाएगा प्रश्न तेईस, यदी संयुक्त सास के लिए माल उधार क्रिय किया जाता है, तो लेखा किस परकार होगा, उत्तर संयुक्त बेंक, खाते के इस्तान पर आपूर्ती करता के खाते को क्रेडिट किया जाएगा, प्रश्न चोईस, यदी किसी सास ही का पूंजी खाता, अत्वा व्यक्तिकत डेविट सेस बताता है तो क्या किया जाएगा उत्तर अंतिम भुगतान से पहले उस साहसी से शेस रकम वसूल की जाएगी एवं उसके बाद अन्य साहसियों को भुगतान किया जाएगा प्रशन पचीस सेंक्त साहस के लिए पर्तक्षे लेखा पुस्त के रखना क्या है उत्तर जब सभी साहसी एक ही इस्तान पर नहीं रहते हो एवं सेंक्त साहस का कारोभार भी अधिक बड़ा नहीं हो तो सेंक्त साहस के लिए लेखा पुस्त के अलक्षे नहीं भी रखी जा सकत एसी दसा में सायसी गण अपनी ही पुस्तकों में सवयुक्त सायस के लेंदेन का लेखा रख सकते हैं। प्रश्ण 26, सवयुक्त सायस के लिए पर्थक से लेखा पुस्तके नहीं रखने की इस्थिती में कौन सी विदियां अपना ही जाती हैं। उत्तर एक, पर्थक सायसी द्वारा केवल समय के लेंदेनों का लेखा रखना और दो, समय के लेंदेनों के साथ ही अन्य सायसियों के लेंदेनों का लेखा रखना ये दो विदियां अपना ही जाती हैं। प्रेशन 27. परतेक सासी दुवारा केवल सुएके लेन देनों का लेखा रखना क्या है, उत्तर लेखांकन की इस विदी में परतेक सासी अपनी लेखा पुस्तका में, स्वैंक्त सायस खाता स्वैंक्त सायस के नाम से खोलता है इस खाते की परकरती वेक्तिकत खाते की होती है स्वैंक्त सायस की समापती पर इस खाते का सेस अन्य सायस इसे लेना बाकी वा देना बाकी बताता है प्रशन अठाइस स्वैंक्त सायस में समय के लेंदेनों के साथ ही अन्य सायसियों के लेंदेनों का लेखा रखना क्या है उत्तर इस विदी के अंतरगत सभी सायस ये अपनी अपनी लेखा पुस्तकों में स्वैंक्त सायस के समयस्त वेवारों का लेखा रखते हैं इसकी लिए उनकी पुष्टकों में दो खाते, एक सयुक्षाथ खाता, एम दो अन्य सासी का वेक्तिकत खाता खोले जाते हैं, ये खाता व्यापार एक लाव आनी पर करती का होता है, ये खाता सयुक्षाथ की लाव आनी को परकरता है. प्रस्ण 39, सैसासी किशे कहते हैं उत्तर ऐसे व्यक्ति जो मिलकर ऐस्ताई तोर पर व्यापार करते हैं सैसासी कहलाते हैं प्रस्न तीस बिल बुलाना क्या है उत्तर प्राप्त स्वीकर्ति को समय से पूर्वे बेंक से बुना कर राशी प्राप्त करना बिल बुलाना कहलाता है धन्यवाद